हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं बहुत ही बढ़िया से होंगे। आज के इस सेशन में हम जिस homoeopathy मेडिसिन के बारे में बात करने जा रहे हैं वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है जिसका नाम है Blatta Orientalis. ये प्रिपेयर किया जाता है इंडियन cockroach से। इसका बहुत ही important P Q R S symptom patient के अंदर देखने को मिलता है और ये एक रेयर रेमेडी है जिसके अंदर कुछ सिम्टम्स जैसे severe cough and lung infection, उसके बाद ब्रीथिंग डिफिकल्टी, सांस लेने में परेशानी होता है, मलेरियल के केस में प्रिस्क्राइब करते हैं, bronchitis, TB, tuberculosis, asthma, thick mucus के डिस्चार्ज में, तो ये सारी कंडीशन पेशेंट के अंदर देखने को मिलता है। हम डिटेल में बात करेंगे एक एक सिम्टम का, बने रहिए वीडियो के लास्ट तक क्योंकि इस रेमेडी की हर एक सिम्टम आपको समझ में आ जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मानवेंद्र पांडे, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल रैपिड क्योर में। चलिए आज की रेमेडी पढ़ते हैं। दोस्तों, Blatta Orientalis homoeopathy की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और रेयर रेमेडी है। इस रेमेडी को एक्सीडेंटली फाउंड किया गया था, एक्सीडेंटली प्रूफ हुई थी ये रेमेडी। कई बुक्स में ऐसा लिखा गया कि कोई डॉक्टर थे homoeopathy के, उन्होंने उनके कप में चाय में cockroach, इंडियन cockroach गिर गया था, जिसकी वजह से इन्फ्यूज़न की वजह से उनके अंदर पहले से कफ और अस्थमा की बीमारी थी वो ठीक हो गई। और कुछ मेडिसिन पढ़ने पे उसमें ऐसा लिखा गया है कि एक पेशेंट के अंदर इन्फ्यूज़न होने की वजह से इंडियन cockroach का उसका अस्थमा और कफ की बीमारी सही हो गई। तो ऐसी थियरीज है, बट इसका मेन एम क्या है कि उसकी प्रूविंग होने के बाद क्या पेशेंट पे एक्ट करता है वो इंपॉर्टेंट है। तो वो सारी सिम्टम हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो Blatta Orientalis जो है वो एक छोटे से जानवर cockroach, इंडियन cockroach, उससे बनाई जाती है। उसके बाद से इस रेमेडी की किस किस जगह पे सबसे ज़्यादा एक्शन होता है उसकी बात करते हैं। तो respiratory system one of the most important system, इसमें ये रेमेडी एक्ट करती है। अस्थमा के केस में, क्रॉनिक अस्थमा हो या फिर अक्यूट हो, अक्यूट में सडन अटैक आता हो या फिर क्रॉनिक चार पाँच साल से हो पेशेंट को और बीच बीच में कभी कभी अटैक आता हो, उस केस में पेशेंट को प्रिस्क्राइब करते हैं। उसके बाद अस्थमा जो होता है वो एसोसिएटेड रहता है ब्रोंकाइटिस के साथ, तो अस्थमा और ब्रोंकाइटिस दोनों देखने को मिलता है। फिर पेशेंट के अंदर कफ रहता है, कफ के साथ साथ डिफ़िकल्टी होता है ब्रीदिंग लेने में, डिस्निया की बीमारी होती है। उसके बाद ब्रोंकिएक्टेसिस, ये भी बीमारी देखने को पेशेंट के अंदर मिल जाती है। और ये जनरली कौन से पेशेंट के अंदर देखने को मिलती है और Blatta Orientalis किस पेशेंट पे ज़्यादा एक्ट करेगा, कॉन्स्टिट्यूशन वाइज बात करें तो जो मोटे लोग होते हैं, जो स्टाउट पीपल होते हैं, यानी मोटे आकार में काफ़ी तंदुरुस्त होंगे, वैसे पीपल पे ज़्यादा एक्ट करेगी। जो कॉर्पुलेंट पीपल होते हैं, हट्टे कट्टे पीपल होते हैं, तो वैसे कॉन्स्टिट्यूशन में ये रेमेडी बहुत अच्छा एक्ट करती है। उसके बाद से इस रेमेडी की और अगर सिम्टम की बात करी जाए तो पस लाइक म्यूकस देखने को मिलता है। जो भी एक्सपेक्टोरेशन होता है, जो पेशेंट निकालता है, उसका आप देखेंगे तो जैसा पस निकलेगा येलो कलर का, थिक येलो डिस्चार्ज, ठीक वैसा ही इसका डिस्चार्ज निकलेगा।
साथ में पेशेंट को बार बार वीजिंग साउंड आएगा, जब भी वो खांसी लेगा उसके बाद या फिर सांस नॉर्मल भी लेगा तो वीजिंग साउंड आएगा, लगेगा कि सीटी बज रही है, पतली सी सीटी, उसकी तरह आवाज़ आती है। उसके बाद से हमेशा पेशेंट को चेस्ट में पेन हुआ रहता है और पेशेंट को सबसे ज़्यादा एग्रीवेट होता है रेनी सीजन में। जब भी रेनी सीजन होगा पेशेंट को बहुत बीमारी बढ़ जाएगी, रात के टाइम बढ़ जाएगी, यानी टेम्परेचर जब भी लो हुआ वो टाइम पे पेशेंट को बीमारी बढ़ जाती है। जब भी पेशेंट एक्सरसाइज करके आए, मतलब जैसे ही वो थोड़ा भी एक्सर्शन करे उसकी पेशेंट की बीमारी बढ़ जाएगी। अस्थमा की, ब्रोंकाइटिस की, ब्रोंकियस्टेसिस की, ट्यूबरकुलोसिस की, ये सारी सिम्टम बढ़ जाती है। तो ये सारी सिम्टम है। उसके बाद उसका म्यूकस जो रहता है काफ़ी थिक होता है और लंग जो रहता है कंजेस्टेड रहता है, सीवियर कफ रहता है, कंजेशन रहता है। दोस्तों हम Blatta Orientalis की डोज की बात कर लेते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका डोज हम पेशेंट को कैसे देंगे तो उसका तकलीफ में आराम मिलेगा। तो जब भी पेशेंट को अक्यूट बीमारी हो, मतलब अस्थमा हो या फिर ब्रोंकाइटिस हो, अक्यूट हो, कुछ दिनों से हुआ, वो कंडीशन में लोवेस्ट डोज देंगे, इसका क्यू फॉर्म में देंगे, मदर टिंचर इसका प्रिस्क्राइब करेंगे सडन अटैक के लिए। और उसके बाद से जब उसका बीमारी बढ़ने लगे, थोड़ा सा ज़्यादा होने लगे, तो उसमें डोज बढ़ा देंगे, यानी 200 पावर तक दे सकते हैं। और फिर उसके बाद से धीरे धीरे जब आराम मिलने लगे तो डोज को घटाना चाहिए ताकि मेडिसिनल एग्रीवेशन ना हो जाए। और अगर ये बीमारी क्रॉनिक है तो आप स्टार्टिंग से ही हायर डोज में दे सकते हैं। इस रेमेडी को खिलाने के साथ साथ अगर बेसिलिनम साथ में प्रिस्क्राइब किया जाए, बेसिलिनम बहुत ही अच्छा, बहुत ही बेटर रिजल्ट मिलता है अस्थमा के केस में। जब पेशेंट को बार बार वीजिंग हो, सांस लेने में सीटी जैसा आवाज़ आता हो, फिर से उसको रिकरेंट एपिसोड ऑफ अस्थमा देखने को मिले, जब भी वो पॉलन ग्रेन्स या कहीं भी डस्ट उड़ता रहे या मार्केट में जाए तुरंत उसको सडन अटैक हो जाए, उसको तुरंत इन्हेलर की नीड पड़े, तो उस कंडीशन में ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रामबाण की तरह काम करती है, आप प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों ये रेमेडी आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में नए रेमेडी के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, हेल्दी रहिए। धन्यवाद।